हेलो स्टूडेंट शिक्षा एफम दे ओनलाइन प्लेटफॉर्म ते तो अड़ा स्वागत है मैं दिविंदर यादव तो आनू अज मैं मैं लाइब्रेरी मनेजमेंट दे MCQ करोन दी समझान दी कोशिस करूँगा ए टोपिक जेड़ा है ए स्पूल लाइब्रेरियन दे विच बहुत ही जादा काटा आया सी शायद एदा एक क्वेस्चन आया सी पर मैं तो अनू फिर भी कह देना मैं छुड़ों दा कुछ भी नहीं है क्योंकि बच्चे दी त्यारी ही माईने रख दी है ओ दी सेलेक्शन वास्ते ततो आनू मैं आज एक बार फिर लाइब्रेरी मनेजमेंट दे MCQ समझान दी दसन दी कोशिस करूँगा जिनना बच्चे ने MCQ मेरे लाले समझ लो लाइब्रेरी मनेजमेंट दे वेच ए दे स्टूडेंट इस वीडियो नो देख रहा है वीडियो नो लाइक करना बिलकुल भी ना पूल ले आजे क्योंकि सलेबस तो आड़ा जेड़ा है लाइब्रेरी रिस्टोरर दा सलेबस बहुत जल्द आज आ जाएगा मेरी सुत्रादे हवाले तो खबरे है पी अगले हफ्ते यानि के आज तो मैं वीडियो बना रहा था शनीवार है मंडे तो लेके अगले शनीवार तक तो आड़ा जड़ा सलेबस है ओ आ जाएगा अगले हफ्ते तो तुसी साड़े चैनल नो जुरूर सब्सक्राइब कर देना है लाइक करना है पहला इक उनो तुसी जुरूर प्रेस कर देना है तक आना ड़ी वीडियो तो आनो टाइम टू टाइम मिल सके और बच्चो नाड़ ही साड़ा एक भैतरीन बैच लाइब्रेरी रिश्टॉरर दा चल रहा है साड़े एप दे उते डिस्क्रिप्शन दे वेच तो आनो इस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन दे वेच ओ दा एप दा लिंक मिल जेगा ओनो तुसी जुरूर डाउनलोड करना है अगर तुसी एदी पीडियेफ लेना चांदे हो ता ओ साड़े कोर्स दे वेच फ्री पीडियेफ ना दे फोल्डर दे वेच पैया होन गिया ओ सबतो पहला ध्यान दियो अपना पहला प्वेचंस की है aja कि हुऊ इस दा फाधर ओफ ट्लाउसिकल मनेजमेंट आ कि अला सिकल प्रबंदर दे पिता किस्चनु किया जंदा है एक कृश्चन साढ़ці तो पुछैं गया है थीक है भी इंस तुसी एदा थान रखना है अ को सब तो पहला सारे स्टूडेंट जान देओ एल लूर्विक एफ ड्योकर लुथार गुलिक या फिर हैनरी फेरॉल याद रखना क्लासिकल दे जड़े फादर है ओ हैनरी फेरॉल है जड़े क्लासिकल मनेजमेंट दे जिननों फादर किया जगता है ठीक है है हैनरी फेरॉल बहुत बड़े स्टेट्समेंट सीगे बहुत सुल्जवे इंसान जड़े है उसी हाँ जी अगला देखो सेकेंड कोश्चन आपका करन दी समझान दी मैं तो अनुकोशिस की कर रहा है मोडरन मनेजमेंट इस क्रेक्टराइज बाई डैश अप्रोच आदूनिक परबंद नूँ डैश पहुंच दोआडा दरसाया गया है कीडी, हिस्टोरिकल साइन्टिफिक, स्टेटिक सल या फिर साइकोलोजिकल देखो बड़े हिस्टोरिकल, हिस्टोरिक दा मतलो हिस्टोरिकल रिलेटेड है, यह नहीं हो सकता यह था होई नहीं सकता ओप्शन नो कटना के में पेपर देवेच स्टेटिक, स्टेक्टिस मतलो आंकड़े देतरा है, आंकड़ा तरह ही दिर साया गया साइकोलोजिकल यानि के दिमाग दे रिगाडिंग नहीं, यह भी नहीं है तो साड़ा ओप्शन केड़ा आएगा साइंटिफिक विज्यानी करण करण देनाल एस अप्रोच नो दिर साया गया है, किस अप्रोच नो मोडरन मनेज में ठीक है जी, हाँ जी मैं तो अनू फिर समझान दी कोशिस यही कर रहा है, यह साटा एप है जिननों तुसी जुरू डाउनलोड करना है फ्री पीडिएफ तो अनू उत्थ ही मिलेगी अगर जेड़ा बच्चा systematically बेच लेना चानता है ओ स्टूडेंट नो में एक समझान दी कोशिस यह कर रहा है कि ओ स्टूडेंट भी जेड़ा है साटे बैच नो ले सकता है तो अनू पेपर दे विच मिलेगा की की तो अनू एदे विच सारे वीडियो मिलन गिया जिनिया भी आजे तक मैं कराईया है ओ वीडियो मिलन गिया ओधिया पीडियो मिल गिया ठीक है टेकनिकल जेड़ा सत्तर नंबर दा पेपर आएगा पंजाबी एदा पेपर मिलेगा तो अनू पंजाबी एदी त्यारी तो अनू होएगी जी दे विच व्याकरण गुर्मत काव किस्सा काव और ठीक है जी और एक होर है उदा नाम में पुल गया आचे ते नहीं आ रहा है ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ना ता ही पंजाबी आड़े फोल्डर मैडम मनपृत कोर जीड़े की दो सो बवंजा दे वेच वो शामिल ने दो सो बवंजा की है पंजाब दे वेच मास्टर कैड़र दी परती आई सी क्याड़ी काट वो दे वेच सरकार ने मेरिट बनाई सी जी दे वेच जोइनिंग लेटर भी देता सी दो सो बवंजा आये हो जे बच्चे सी के जिना दे एक दो नंबर कट गे सी यह जोइनिंग लेटर है तुशी ओ तुशी ओ अनू पंजाबी पढानगे ओ दन पढारे सी जिदन आपना गुर्मत का वो करा रहे सी था ओ सार्चे में गुरुनानक देवजी दियां देवजी दियां जिनियां भी पोडियां हैं इनने रागदा देवेच उना दियां बा इना 13,000 बच्चा सिरफ पंजाबी दियां दिया man दिया है और 38% बच्चा एक साई इस इंस्पेक्टर चोप न पेपर आँ मिलेगी ठीक है सारी PDF तो अनू मिलेगी सारा systematically त्रीक के नाल तो अनू सारा उस जगांते जड़ा है मिलेगा ठीक है भई तो मैं तो अनू एही गल समझान दी दसन दी मैं कोशिस करूँगा अगर मैंनू टाइम मिले तो अनू मैं दस भी दोंगा अभी किस त्रीक के नाल सड़ा रहा है ज्यादा भई आपा गल बात करांगे नहीं आपां कर रहा होना एमसी की हां जी हूँ इस काल दा फादर ओफ साइंटिफिक मनेजमेंट दे फादर कोन है आ क्वेस्चन तो अनू पेपर दे वेचायेगा इस टोपिक दे विच्चो ते नहीं कोश्चन बन सकते है एक क्योंकि मैं वो टोपिक दे विच्च जाना नहीं चांदा एक रहा है क्योंकि अपने एमसी क्यू जड़े है और अजे तक चल रहे है वू इस काल दा फादर ओफ साइंटिफिक मनेजमेंट किसनू विज्ञानिक परबंद दा पिता केहा जंदा है तो F.W. टाइलर ये प्र साइंटिफिक मनेजमेंट दे केड़े है वो लोजी F.W. समझा आगे भाई अगला कोश्चन देखो Hmm Who is the father of management theory अब management theory केड़ी है management दी दो theories है केड़ी केड़ी है theory X and theory Y अब तुसी कहोगे तो आनू paper देवे चो question आएगा theory X और theory Y वैसे फेपर चो question नहीं आएगा पर बाई चान से आएगा ता हित्तों आएगा theory x and theory y किस दे regarding है तो तुसी याद रखना ए जडी theory है ओ management दे regarding ठीक है बई ओ management दे regarding ए गल तुसी याद रखने है समझ आगी बई हाँ जी तो आप अंगल कर रहे सी father of management theory दे father जडी है ओ कौन है ओ है जी Peter F दे रख ठीक है जी Peter जी एदे पापा है एदे father है एस theory दे अंजी अगला जेड़ा अपनी slide दे उत्ते तुसी देख रहे हो ए साड़ा WhatsApp ग्रूप है 8588 86200 साड़ा WhatsApp नंबर है जी दे विक्स तुअड़ा नाम जी में तुअड़ा नाम है राकेश या तुअड़ा नाम है जस्परीद तुअड़ा मुबाइल नंबर तुअड़ा एक्जाम एक्जाम जी में तुसी लाइबरेरी रिस्टॉरर जहां तुसी पीटी एई 2000 या तुसी MPH हमाजागी वई, multi-purpose health worker female ओधी त्यारी कर रहे हो, एससे city, kd.city तो बिलोंग कर दे हो, मोड तो बिलोंग कर दे हो, बठिंडा तो बिलोंग कर दे हो, गोनुयाना तो बिलोंग कर दे हो, ता तुसी यह त्थ LiG एसे नंबर ते वाट्सेप उसी कर देना है तो आनू असी साठे ग्रोप दे वेचे एड़ कर देंगे जिदे वेच आसी बच्चे आनू प्रैक्टिस जड़ी है उकर होंदे समझागी वही हाँ जी सलेबस जल्दी ही तो अड़ा आजेगा सलेबस देखके त्यारी करोगे सले ही IES, DC या फिर PCS या DSP बढ़ जन्दे समझागी वही जिमें पेपर सलेबस हुन्दा है उस दे सावनार पेपर कदे भी नहीं आन्दा तीक है ना हाँ जी ए तुसी देखना है हाँ जी कोशन नंबर अपना आ गया जी पजब वू फादर फॉर्मूलेट्टिड एलिमेंट जिस ओफ मनेजमेंट प्रवंदक दे तत सबतों पहला किसने त्यार किते हाँ अगला सवाल देख़ो बही अगला सवाल केड़ा है किसने फूर्टिन प्रिंसिपल पेश किते किसने 14th principle पेश किते हां जी 14th principle किसने पेश किते ता उन्हादा नाम है जी हैनरी फिरोट इना ने 14th principle लिखते समझागी तुसी comment box दे विच जरूर लिखना है जी दे विच स्टार्टिंग तो स्टार्टिंग हुंदी है पीतों बोलो हां planning हमाजागी कि एधा मतलव कि है planning है तुसी यों दसने है ठी ओधे विच फोटिंथ principle है ओधे प्रिंसिपल है यानि के 14 जेड़े principle है ओधे विच्च जेड़ा सब तो लास्ट अड़ा principle है एड़ा principle है सब तो लास्ट आड़ा एा अपा होने एसे कोस्टन दे दुज्ये विच देख लांगे आपां तुसी देखना थां जी आ देखो जिस प्रिक्चे नार थां जी आ देखो asprit day crop ए एदा सब तो last principle है चौधमा principle है जड़े चौधा principle है नरी फेरॉल ने निटते ओदे विचो सब तो last principle है asprit day crop एदा प्रिंसीपल है एदे विच की दर्साया गया है एदा मतलब की हुन्दा है कि union is strength जड़ी union है ओदे विच ही शमता है ठीक है ना हाँ जी तुसी ये गल्दा त्यान रखना है मैं एदे नाड़नाड ही तो आनू ए समझान दी कोशिस कर रहा हां कि एस कोशन दे विच तुसी करना की है वो पुच्छू आप चौदा प्रिंसीपल ओफ मनेजमेंट की ने दिते एनरी फेरोल ने दिते जिनना नूँ पादर ओफ कलासिकल मनेजमेंट भी कया जन्दा है ठीक है भई थन जी तद एदे नाड़नाड ही साटे कोड लाइबरिरी रिस्टोरर दे 56 वकेंसियां दा बैज जड़ा चल रहा है दो सो बन में परतियां फूल लाइबरीरें दियां जल्द ही आना रहा है ठीक है मास्टर कैडर इंगलिश दे त्यारी बैतरीन त्रीके नाल त्यारी हो रही है तुसी डेमो सेक्सपीर दा लाई चुके हो ठीक है पीए स्टेट एटिटी दा बड़ा शांदार बैज जड़ा है साटे कोड चल रहा है पीटीए दो हजार दी वकैंसी केंदे है एसे मिन्नेच आन दी सब आबना है और बाकी भई सरकार दा कोई पता नहीं है वैसे अठाई सप्तम्बर दा बोले रख्या जी सानू ठीक है न आँ कि मैं तो आनू धसी दे ता है सब टो लास्ट इदा प्रिंसीपल है ठीक है न एक टो अनू धस ने सब टो लास्ट प्रिंसीपल है लुठार गुलिक वाज द डारेक्टर ओफ विच और्गनाइजेशन केड़ी aargenerization दे डारेक्टर सीगे ओ डारेक्टर सीगे American National Institute of Public Administration ठीक है ना ओ एक ठीक है ना याद रखना ए लुथार गुलिक ठीक है भई हाँ जी सारे स्टूडेंटनों मैं एही समझान दी दसन दी पोसिस जड़ी है ओ कर रहे हाँ भई ठीक है भई हाँ जी अगला जेड़ा पोइंट है ओ देखो भई अगला दो पोइंट है ओ तुसी ध्यान देऊ भई की पोइंट है वू इस दा प्रोपोनेंट ओफ पोस डेक्टरोब ठीओरी अब सब तो पहला ही एदा ही पेपर देविच क्वेस्चन आजनता है अब तो अन्मू पेपर देविच एस ठीओरी तो क्वेस्चन आएगा ए ठीओरी दित्ती की ने सी ए ठीओरी जेड़ी है लुथार बुलिक ने और एल लिूर्विक ने दित्ती सी ए गल तो तुसी याद रखना पदों दित्ती सी भई उन्नी सो सेंटी देविच दित्ती सी ए ठों ही कोश्चन पुछा जाना है उन्मू पेपर दा मतलव की होएगा पेपर दा मतलव की है इस ठीओरी दा मतलव की होएगा जेडी मैं तो अन्मू पिछे दासर आ सी ना पी दा मतलव की है planning ठीक है एदा मतलव की है planning ओदा मतलव की है organization ठीक है ना ओदा मतलव की है organization या organize लिख सकते है या organizing लिख सकते है ठीक है भी S दा मतलव की होदे staff ठीक है भी T दा मतलव होदे directing ठीक है भी ती ओ दा मतलब है ये पेपर चाहिया विया सवाल है सी ओ दा मतलब है जी coordinating ठीक है जी? coordinating और reporting reporting budgeting budgeting की है एदा अब तुवाननू पेपर देवेच पुछा की गया कि सीयो दी फुल फॉर्म की है coordinating होते आया सी coordinate ठीक है शायद अब एनू 1977 देवेच ए थियोरी दित्ती गई सी किन्ने देवेच नी सो सैंती देवेच लुथार गुलिक और लुर्विक ने management दी थियोरी देदी दित्ती गई सी हांजी अगला देखो अगला question देखो भाई अगला question है who is proponent of TQM theory total total quantity management theory ए किस ने दित्ती भाई ता तुसी याद रखना ए डबल्यू ए वर्ड्स डेमिनिस ने दित्ती जेड़े की USA Navy देवेच से एक है ना ता तुसी एनना गल्ला दा त्यान भई रखना है मैं फिर तो अनुकेन दी कोसिस कर रहा है सड़ा systematically बैच जेड़ा है चल रहा है पंजाव दा इकलोता चैनल है जेड़ा तो अनुत त्यारी भी करवा रहा है systematically त्रिक्केन अर्दस भी रहा है गाइड भी कर रहा है तो अनुस सारे पंजाबी यह यह नोन टेकनिकल दी भी त्यारी जेड़ा है करवा रहे है अगला सवाल देखो एस कोशन दा एंसर तुसी द्यो भी सारे जने हां जी सारे जने एस कोशन दा जेड़ा है जो भी ठीक है भी ठीक है ना तक की बोलिया है सब तो पहला सारे बच्चे उन तो पता ही है तो अनुस सारे अनुस पता है कि प्रिंसिपल ओफ मनेज्मेंट ठीयोरी की ने दिती सी हैनरी फैरॉल ने दिती सी ठीक है ना यह था तो आनुस सारे अनुस सारी गल पता ही है आता गल तो आनुस पता ही है ठीक है भई अब ध्यान रखना M B O ठीक है भई मनेज्मेंट ऑफ मनेज्मेंट बाय अब्जेक्टिव ठीक है भई और मोटिवेशन हाइजीन डवलोप्मेंट टू फ्रेक्टर थियोरी एस हरजब बर्ड हरजब बर्क ने दिती समझागी ओस्तों बाद जेड़ी एक गल तुसी याद रखनी है अगला देखो भई ठीक है ठीक है ठीक है टाइदा राइट ओप्षन जेड़ा है ओब बी ओप्षन आएगा यानि कि अपना नों इत्तों यह पता लग्या सी कि दोदा दुज्जा एक की ओप्षन देवेच है एस करके ही मैं यह एंसर जेड़ा है लाद लाद है और दा स्क्राइब फिफ्टी-फिफ्टी ते तयत ही कर सकते हो समझा गी भई हां जी अगला देखो भई ठीक है न अर् elas लेख किस ने पेस कित दा ठीक्स अर्ट्री एकस शेयोरि थ्योरिय यह त्योरियेश का दे वास्तिया मनेजमेंट ले याद रखना किस ने भासतिया Юरी । तू फेक्टर थियोरी की ने दित्ती है ए मैं तो अनू होन भी दस से आहाँ पहला भी दस चुक्या हाँ ए एफ हर अरगेज बार्ड ने दित्ती है ठीक है जी हाँ जी ए मैं मैं जदा कोलम दे वेच भी तो अनू दस से आहाँ अगला जिडा सवाल है वू नेशन ओफ मनेजमेंट थियोरी एल्टाउन में इन्होंने दित्ती सी ठीक है वह ए थियोरी इन्हाने दित्ती सी इना थियोरी यहां दे विच्छो तो आनू एक कदो ज़ीड़े क्वेस्चन है ओपक्के ही आउनके भई हाँ जी ठीक है भई हाँ पता लग गया अगला दे देटर्मिनेशन थियोरी दा सिधान्त किषने पेश किता तीक है था ओदे जडे साइंटिस्ट है ओए ही है एडवर्ड डेसी ओर रिचरड रेयान थिक है ना इनने सेल्फडिक्लरेशन थियोरी दा जड़ा है सिधान्त पेश किता लोड दी दर्जाबंदी दा सिदान हेनार की ओफ नीड्स थियोरी किस ने दिती बोलो जी ए मैसलो ने दिती आपा मैच दा कोलम दे विच भी एक क्वेस्चन करके आएं ठीक है भई? हाँ जी CEO दा मतलब की है आप क्वेस्चन ओई आ गया देखो भई कोडिनेट भी ओप्सन चाहिए जड़ा गलत है आभी गलत है आभी यहना दे विच्चो कोई नहीं ता एंसर केड़ आ जाएगा कोडिनेटिंग क्योंकि कोडिनेट भी आ सकता है कोडिनेटिड भी आ सकता है अपना नो यह धियान रखना है कोडिनेटिंग ठीक है भई हांज अगला देखो FBRBR की है FBRBR एधी फुल फॉर्म पक्का पेपर देवे चाहेगी ठीक है भई FBRBR यानि कि फंक्शनल रिक्वाइरमेंट बिबलियोग्राफिक रिकॉर्ड मॉडल समझा आगी भई याद रखना एधे जड़े ग्रोप है आपोशन भी पेपर देवे चाहेए एधे ग्रोप जड़े आओ तेन है और एधे एलिमेंट है ओ एलिमेंट किन्ने है एलिमेंट एधे च्यार है क्रोप तेन है एलिमेंट एधे च्यार है केड़े-केड़े है वर्क है एक्स्प्रेशन है मैनी फेस्टेशन है आइटम है यानि के डबल्यू ए एम आई ए एधे एलिमेंट है ठीक है भई कॉलन क्लासिफिकेशन देवेचे तो आनू दस्या सी ना ठीक है ना भी इनवर्टेड कॉमा किसनू दर्साया जानदा है ए तो आनू पता है एक कोमेंट बोक्स देवेचे तुसी जरूर लिखना है हाँ भई अगला क्वेच्चन ठीक है जी एन ने की क्या है ए मोडल ओफ इंप्लिमेंटेशन ओफ टोटल क्वालिटी मनेजमेंट देखो भई टीक है वह एम दी फुल फोम आगी ना टोटल क्वालिटी मनेजमेंट ठीक है भई इन इस सिस्टम ओफ लाइबरेरी देखो भी एम बीओ एदा तो अनू कोशन पेपर देवेच आ सकता है मनेजमेंट बाई ओब्जेक्टीव वाज ठीक है ना उन्नी सो चुरंजा देवेच किस थिंकर ने डवलप किता के या पेश किता गया किस थिंकर द्वारा एपेश किता गया तो उन्हादा नाम है अगला देखो भई एशेशन रजिस्टर ओफ लाइबरेरी इस एशेशन रजिस्टर जेड़ा है ओदेवेच लाइबरेरी देवेच लाइबरेरी इस अगला देखो भई ड्रीद में रिकोर्ड वास्ते रख़्या जंदा है लाइबरेरी देवेच पर्मानेट रिकॉर्ड वास्ते हैई एक को hoş on the library collection is recorded in as a session रिस्टर is same order इस थारेके यह कर सकते है जिस त्रीके नाएबरेरी ते विच औड़र जड़ा हो रसीव हो। ही करे भी आधा थ्यान देू हैнок अगला ध्यान दिप खास्टर साइज औफ एकसेशन रिजिस्ट तरो स्टैंडर क क्रेट गेडिए स्टेंडर साइज । कै कैसी का स्टेंडर साइज शोडा एन्ट टेरा हो थ контрό पर किक न इन्चा दे सी। पूल लाइबरेरिययन द्या पंजाव देवेच क्योंकि लाइबरी रिश्टॉर दी पहरली बार परती पंजाव exact अंगली बार ठीक है न हां जैर्ब हुदी युद्युक्र Greece यौसरी जराख बちसी नाउनलोड कर ठीक है भी ओके ठीक है आज दे वास्ते इना ही और लाइक और शेयर करना तुसी बिलकुल भी ना पुल ले आजे मिल दें आप फिर अगली क्लास दे बिच ओदो तक लई बाई बाई जैहे